पिछले पाठ में आपने वृत्त के बाह्य भाग में स्थित एक बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा और एक छेदक रेखा और उस छेदक रेखा के खंडों के संबंध में एक प्रमेय सीखी थी। वो प्रमेय क्या थी? हमने ये बताया था आपको कि यदि बिंदु P वृत्त के बाह्य भाग में हो तो P से यदि PT एक स्पर्श रेखा खींची जाए और PAB एक छेदक रेखा खींची जाए तो PA गुना PB बराबर है PT का वर्ग। इसी प्रमेय के आधार पर हमने एक महत्वपूर्ण रचना भी की थी। अब इस पाठ में हम इससे आगे चलते हैं। हम बात करेंगे वृत्त की, उसकी एक स्पर्श रेखा की, स्पर्श बिंदु से खींची गई वृत्त की एक जीवा की। यदि हम इस तरह की रचना करते हैं तो हमें किस तरह की आकृति मिलती है? हमें मिलेगी एक स्पर्श रेखा ए पी बी, पी स्पर्श बिंदु से खींची गई जीवा पी क्यू। अब ये स्पर्श रेखा और ये जीवा दो कोण बना देती हैं, एक कोण यहाँ और एक कोण यहाँ। आज के पाठ में इन दो कोणों के संबंध में हमने चर्चा करनी है और इस चर्चा के लिए हम लेते हैं एक प्रमेय। इस प्रमेय को हम यूँ लिखते हैं, यदि वृत्त के स्पर्श रेखा के स्पर्श बिंदु से एक जीवा खींची जाए तो इस जीवा द्वारा दी गई स्पर्श रेखा के साथ बनाए गए कोण संगत एकांतर खंडों में बनाए गए कोण के क्रमशः बराबर होते हैं। आइए एक बार फिर इसको समझने के लिए आकृति की तरफ चलें। इस प्रमेय के अनुसार एक स्पर्श रेखा ए पी बी वृत्त जिसका केंद्र ओ है उसको P पर स्पर्श कर रही है और P से एक जीवा PQ खींची गई है। ये जीवा इस स्पर्श रेखा के साथ दो कोण, एक ये और दूसरा कोण ये बना रही है। प्रमेय के अनुसार ये कोण इस जीवा द्वारा निर्मित इस कोण के बराबर सिद्ध करना हमने और इस कोण को इसी जीवा द्वारा निर्मित इस कोण के द्वारा। अब ये कोण क्यू आर पी इस कोण के देखते हुए इसके एकांतर खंड में है और इस कोण का एकांतर खंड इस तरफ है। तो हमें इस प्रमेय के अनुसार क्या दिया है और क्या सिद्ध करना है, आइए इसको हम एक बार लिख लें। हमें दिया गया है ए बी वृत्त सी ओ आर की स्पर्श रेखा है, पी स्पर्श बिंदु है, पी क्यू वृत्त की जीवा है, आर और एस वृत्त के बिंदु चाप क्यू पी और चाप पी क्यू पर हैं। सिद्ध करना है कोण क्यू पी बी बराबर कोण क्यू आर पी और कोण ए पी क्यू बराबर कोण पी एस क्यू। इसे सिद्ध करने के लिए चलिए एक बार फिर एक आकृति की तरफ चलें। हमें दिया है स्पर्श रेखा ए पी बी, स्पर्श बिंदु है पी, पी से जीवा पी क्यू खींची गई है। हमने सिद्ध करना है कोण क्यू पी बी बराबर कोण क्यू आर पी, कोण क्यू पी बी बराबर कोण क्यू आर पी। ये सिद्ध करने के लिए, हालांकि हमने ये भी सिद्ध करना है कि ये कोण इस तरफ बने कोण के बराबर है, पर ये दूसरा भाग हम बाद में लेंगे। पहले इसे सिद्ध करते हैं कि कोण क्यू पी बी बराबर कोण क्यू आर पी। ये सिद्ध करने के लिए एक रचना करते हैं हम। पी से वृत्त के केंद्र को मिलाकर ये हमने एक व्यास खींच दिया। इस व्यास को हम कह देते हैं पी ओ सी। अब यदि इस सी बिंदु को क्यू से मिला दिया जाए तो हमारे पास मिला ये कोण जो कि एक अर्धवृत्त में है, अर्थात कोण सी क्यू पी बराबर होगा नब्बे अंश। अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, इस कारण कोण क्यू सी पी योग कोण सी पी क्यू बराबर है नब्बे अंश।
क्योंकि एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है। यदि ये 90 हो गया तो इन दोनों कोणों का योगफल हो गया 90 अंश। अब चलिए देखें, O से P को मिलाया गया, O वृत्त का केंद्र है, P स्पर्श बिंदु है, तो ये बन गई त्रिज्या और ये स्पर्श रेखा। ये आप पहले ही जानते हैं कि अगर हम वृत्त के केंद्र को स्पर्श बिंदु से मिला दें तो ये त्रिज्या स्पर्श रेखा पर लंबित होती है, अर्थात कोण OPB बराबर हो गया 90 अंश। अब कोण OPB बना ये कोण, ये कोण बना कोण CPQ योग कोण QPB से, तो ये 90 अंश हो गया। अभी देखिए CPQ यहां भी है, CPQ यहां भी है। CPQ में यदि हम QPB मिलाते हैं तो 90 अंश बनता है। CPQ में अगर हम QCP मिलाते हैं तब भी 90 अंश बनता है। तो इन दोनों से ये निष्कर्ष मिला कि कोण QCP बराबर है कोण QPB के। देखें कोण QCP आ गया, ये कोण बराबर हो गया QPB के, अर्थात इस कोण के। इस कोण और इस कोण के संबंध में आप क्या कह सकते हैं? ये दोनों ही कोण चाप PQ द्वारा वृत्त पर निर्मित कोण है। चाप PQ बिंदु C पर ये कोण बनाती है और चाप PQ बिंदु R पर ये कोण बनाती है। तो एक ही चाप द्वारा निर्मित कोण सदैव बराबर होते हैं, ये आप पहले ही पढ़ चुके हैं। तो इसलिए हम ये कहेंगे कि कोण QCP बराबर है कोण QRP। अब यदि QCP QRP के बराबर है और QCP QPB के बराबर भी है तो ये कोण इसके बराबर हो गया। यही तो हम सिद्ध करना चाहते थे कि ये दोनों कोण बराबर हैं। अब रह गया इस प्रमेय का दूसरा भाग। तो आकृति को एक बार फिर देखिए। यदि हम यहां पर एक बिंदु ले लें S, इस S बिंदु को यदि Q से और P से मिला दिया जाए तो हम क्या दिखाना चाहते हैं कि ये कोण इस कोण के बराबर है, यहाँ तक इस कोण के बराबर है, ये कोण और ये कोण बराबर है। बड़ा आसान है, ये कोण योग ये कोण हुआ 180, पी क्यू के दोनों तरफ बने कोण ये रेखीय युग्म बनते हैं, रेखीय युग्म का योग होता है 180, तो ये कोण और ये कोण हो गया 180, और ये कोण और ये कोण एक चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण है, इनका योग भी 180, ये कोण और ये कोण बराबर, तो ये कोण और ये कोण भी बराबर हो गए। तो इस तरह हमने ये प्रमेय तो सिद्ध कर दी कि यदि एक स्पर्श रेखा के स्पर्श बिंदु से वृत्त की एक जीवा खींची जाए तो जीवा और स्पर्श रेखा से बने कोण वृत्त में एकांतर खंडों में बने कोणों के बराबर होते हैं। अब बात यह आती है कि जब भी हम कोई प्रमेय की बात करते हैं तो उसके विलोम की भी बात करते हैं। तो इस प्रमेय का विलोम क्या हुआ, आइए देखें। विलोम में हम ये कहेंगे कि यदि वृत्त की जीवा के एक छोर बिंदु से होती हुई खींची गई रेखा और जीवा के बीच का कोण एकांतर खंड में जीवा द्वारा अंतरित कोण के बराबर हो तो यह रेखा वृत्त की स्पर्श रेखा होती है। इसी बात को हम आकृति में देखते हैं। इस आकृति में रेखा ए पी बी एक रेखा है और P इस रेखा और वृत्त का साझा बिंदु है। P से एक जीवा पी क्यू खींची गई है। हमें दिया यह है कि क्यू पी और ए पी बी में बना कोण कोण क्यू आर पी के बराबर है। आर बिंदु वृत्त के ऊपर स्थित है। सिद्ध हमने ये करना है कि ये रेखा ए पी बी इस वृत्त की स्पर्श रेखा है। आइए क्या दिया है और क्या सिद्ध करना है इसको एक बार हम लिख लें। हमें दिया गया है पी क्यू वृत्त सी ओ आर की जीवा है और P से होती हुई एक ऐसी रेखा ए पी बी खींची गई है कि कोण क्यू पी बी बराबर कोण क्यू आर पी, जहाँ बिंदु आर चाप क्यू ए पर एक बिंदु है। सिद्ध करना है ए पी बी वृत्त के बिंदु P पर स्पर्श रेखा है।
इसको सिद्ध करने के लिए चलिए आकृति पर वापस चलें। पी क्यू जीवा है वृत्त की, जिसका केंद्र ओ है। ए पी बी एक रेखा है जो पी से होकर जाती है। ये कोण क्यू पी बी दिया गया है बराबर कोण क्यू आर पी के। सिद्ध करना है कि ए पी बी इस वृत्त की स्पर्श रेखा है। अब याद कीजिए, वृत्त के किसी भी बिंदु से हम एक और केवल एक स्पर्श रेखा उस वृत्त की खींच सकते हैं। तो यदि इस आकृति में ये ए पी बी इसकी स्पर्श रेखा नहीं है तो हम मान लेते हैं कि ये हमने एक पी बिंदु पर स्पर्श रेखा खींच दी। इस स्पर्श रेखा को नाम दे देते हैं हम सी डी। अभी अभी जो आपने प्रमेय पढ़ी उसके अनुसार हमने ये सीखा था कि जब वृत्त की एक स्पर्श रेखा खींची जाए और स्पर्श बिंदु से एक जीवा बनाई जाए तो जीवा और स्पर्श रेखा द्वारा निर्मित कोण उस वृत्त के एकांतर खंड में बने कोण के समान होता है। अब हमें यहाँ पर हमने बनाई सी पी डी एक स्पर्श रेखा और वृत्त की जीवा है पी क्यू, तो इस कोण को हम कहेंगे कि इसके बराबर। इसी प्रमेय के अनुसार दिया हमें यह है कि ये कोण बराबर है, तो आइए इन दोनों बातों को लिख लें। दिया हमें था कोण क्यू आर पी बराबर कोण क्यू पी बी। हमारी रचना के अनुसार कोण क्यू आर पी बराबर हो गया कोण क्यू पी डी के। यदि ये दोनों ही कोण क्यू आर पी के बराबर हैं तो इससे हम निष्कर्ष निकालेंगे कि कोण क्यू पी बी बराबर है कोण क्यू पी डी के। अब आकृति में देखिए, एक ही बिंदु है यहां पर पी, क्यू पी बी बराबर कोण क्यू पी डी के। ये दोनों कोण बराबर किस स्थिति में हो सकते हैं? ये दोनों कोणों का माप बराबर तभी होगा यदि ये रेखा पी डी और पी बी एक ही रेखा हो। यदि ये दो अलग-अलग रेखाएं होंगी तो ये दोनों कोण बराबर हो ही नहीं सकते।
स्पष्ट है कि इतना कोण दोनों में के अंतर में आता है। तो यदि ये बराबर है तो ये अंतर नहीं होना चाहिए। तो इसका अर्थ ये हुआ कि PB और PD एक ही रेखा है, ये दोनों एक ही रेखा हैं। PD हमने क्या बनाई थी? CPD खींची थी स्पर्श रेखा। अब CPD और PB अर्थात APB एक ही रेखा बन गई, तो उसका अर्थ यह हुआ कि APB वृत्त की स्पर्श रेखा है। तो इस तरह हमने ये देखा कि जो हमने प्रमेय सीखी उस प्रमेय का विलोम भी सत्य है। अब हम चलते हैं दो वृत्तों की ओर। अभी तक हमने लिया एक वृत्त, उसकी जीवा और साथ में उसकी स्पर्श रेखा। अब दो वृत्त इकट्ठे देखते हैं हम कि उनकी परस्पर स्थिति क्या हो सकती है। यदि हम दो वृत्त लें तो उनकी विभिन्न स्थितियां कुछ इस प्रकार हो सकती हैं। एक वृत्त दूसरे वृत्त के अंदर हो सकता है, उसके अंत्य भाग में हो सकता है पूरी तरह से। और यदि वृत्त अंत्य भाग में है तो यदि छोटे वृत्त की एक स्पर्श रेखा खींच दी जाए कहीं पर भी, ये स्पर्श रेखा दूसरे वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करेगी, अर्थात ये स्पर्श रेखा इस वृत्त की बड़े वृत्त की स्पर्श रेखा हो ही नहीं सकती। वृत्तों की दूसरी स्थिति हो सकती है कि यदि ये वृत्त एक दूसरे को स्पर्श करते हो, कुछ इस तरह। अब यदि ये वृत्त और ये वृत्त स्पर्श कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि ये स्पर्श रेखा इस वृत्त की दूसरे वृत्त की भी स्पर्श रेखा बन गई। अर्थात यदि दो वृत्त अंतःस्पर्श करते हो, अर्थात एक वृत्त दूसरे वृत्त के अंदर है और वो स्पर्श कर रहे हैं, तो उनकी एक सांझी स्पर्श रेखा बन जाती है। इसके अतिरिक्त और स्थिति क्या हो सकती है कि ये दोनों वृत्त प्रतिच्छेद करें। यदि ये दोनों वृत्त प्रतिच्छेद करते हैं तब भी आप देखते हैं कि एक स्थिति ऐसी बनती है जहां पर ये स्पर्श रेखा बन जाती है, लेकिन इसके अतिरिक्त एक स्पर्श रेखा हमें और मिल जाती है।
हमने तीन स्थितियाँ देखी। इन तीन स्थितियों में हमने क्या-क्या देखा कि यदि एक वृत्त दूसरे वृत्त के पूर्णतः अंत्य भाग में है तो उस स्थिति में हमें कोई भी स्पर्श रेखा नहीं मिलती। यदि एक वृत्त दूसरे को अंतःस्पर्श करता है तो हमें एक स्पर्श रेखा मिल जाती है। और तीसरी स्थिति, यदि दोनों वृत्त प्रतिच्छेद करते हैं तो हमें दो स्पर्श रेखाएँ, जो दोनों की साझी स्पर्श रेखाएँ हैं, वे मिल जाती हैं। अब इससे अगली स्थिति यह हो सकती है कि दोनों वृत्त एक दूसरे को बाह्य स्पर्श करते हों। वृत्त दोनों एक दूसरे के बाह्य भाग में हैं और स्पर्श करते हैं, तो स्पष्ट है कि एक स्पर्श रेखा तो यहां पर इनकी हो सकती है और एक स्पर्श रेखा यहां बन सकती और तीसरी स्पर्श रेखा यहां हो सकती है। इस स्थिति में हमें मिलती हैं तीन स्पर्श रेखाएँ। अब पांचवी स्थिति दो वृत्तों की किस प्रकार की हो सकती है, वह है इस तरह कि वृत्त एक दूसरे के बाह्य भाग में तो हैं परंतु वो स्पर्श नहीं कर रहे। अब यदि ये स्पर्श ना करें तो एक स्पर्श रेखा इन दोनों की इस तरह हो सकती है, दूसरी स्पर्श रेखा ये बन सकती है, स्पर्श बिंदु। अब क्या आप सोचते हैं कि केवल यही दो स्पर्श रेखाएँ इन दो वृत्तों की बनेगी? सोच के देखिए, क्या हम एक स्पर्श रेखा यूँ भी बना सकते हैं? अब यदि ये स्पर्श रेखा बन गई तो एक चौथी स्पर्श रेखा भी यूँ बन सकती है। तो इस तरह हमें मिल गई चार स्पर्श रेखाएँ। ये तो थी दो वृत्तों की परस्पर स्थिति और उसमें बनने वाली स्पर्श रेखाएँ।
हम इन पाँच स्थितियों में से केवल दो की बात करेंगे आज। वो दो स्थितियाँ ये हैं कि जब दो वृत्त अंतःस्पर्श करते हो या बाह्य स्पर्श करते हो, तो यदि ऐसी स्थिति हो तो हमें एक प्रमेय मिलती है। उस प्रमेय को हम लिखते हैं, यदि दो वृत्त एक दूसरे को आंतरिकता या बाह्यतः स्पर्श करते हो तो स्पर्श बिंदु केंद्रों से होकर जाने वाली रेखा पर स्थित होता है। देखें आकृति में कि इस प्रमेय के अनुसार हमें क्या करने को कहा गया है या क्या सिद्ध करने को कहा गया है। ये हैं दो आकृतियाँ। ये दोनों वृत्त तो अंतःस्पर्श कर रहे हैं, ये दो वृत्त बाह्य स्पर्श कर रहे हैं। सिद्ध हमने ये करना है कि वृत्त का केंद्र, दूसरे वृत्त का केंद्र और ये स्पर्श बिंदु, ये तीनों ही समरेख हैं, अर्थात एक ही रेखा पर है। और यही बात यहाँ बतानी है, इस वृत्त का केंद्र, इस वृत्त का केंद्र और स्पर्श बिंदु समरेख है। तो आइए सिद्ध करने से पहले हम देख लें कि हमें क्या दिया गया है और क्या सिद्ध करना है। इस प्रमेय के अनुसार हमें दिया है वृत्त सी एक ओ आर और वृत्त सी दो ओ एक आर दो एक दूसरे को आंतरिकता या बाह्यता बिंदु ए पर स्पर्श करते हैं। सिद्ध करना है बिंदु ओ, ओ एक और एक एक ही रेखा पर है। हमें सिद्ध करना है बिंदु ओ, ओ एक और ए एक ही रेखा पर स्थित है। इस प्रमेय के अनुसार हमने ये तो देख लिया कि हमें क्या दिया है और क्या सिद्ध करना है। आइए इसी बात को अब आकृति से एक दफ़ा फिर देख के इसे सिद्ध करें। दोनों स्थितियों की आकृति इस प्रकार होगी। ये दोनों वृत्त अंतःस्पर्श कर रहे हैं। एक वृत्त का केंद्र ओ, दूसरे वृत्त का केंद्र ओ एक, यहाँ पर भी ओ, ओ एक और स्पर्श बिंदु ए। यदि हम बिंदु ओ को ए से मिला दें, यहाँ भी ओ को ए से मिला दें और ए पर इन दोनों वृत्तों की सांझी स्पर्श रेखा खींच दें, ये सांझी स्पर्श रेखा बन गई इन दो वृत्तों की, और इसी तरह सांझी स्पर्श रेखा हमने बना दी इन दो वृत्तों की।
इस सांझी स्पर्श रेखा को हम कह देते हैं पी क्यू पी क्यू। इस रचना के अनुसार कोण ओ ए पी बराबर 90 अंश यहां भी और यहां भी, ओ ए पी यहां भी 90 अंश। अब यदि हम बिंदु ए को ओ एक से मिलाएं, उस स्थिति में कोण पी ए ओ ए कितने का बनेगा? हमने अगर इसको यहां मिलाया, मान लीजिए कि ये रेखाएं एक नहीं है, तो अगर हम इसको यूं मिलाते हैं तो कोण ओ एक ए और पी ये भी 90 अंश का बनेगा। स्पर्श रेखा तो दोनों वृत्तों की सांझी है, और यहां पर अगर मैं मिला दूं ए को ओ एक से, तो यही बात यहां भी होगी। अब इस आकृति की पहले बात करते हैं हम। किसी रेखा के किसी भी एक बिंदु पर यदि लंब खींचा जाए तो वे लंब केवल एक और एक ही होता है। आप ये जानते हैं ना इस बात को कि किसी भी रेखा के किसी भी एक बिंदु से केवल एक ही लंब खींचा जा सकता है। अब यदि यहां पर पी ए ओ और पी ए ओ एक दोनों ही रेखा पी क्यू पर एक ही बिंदु ए पर लंब हैं, तो ये तभी संभव है यदि ए ओ ओ एक एक ही रेखा है। तो इसमें तो ये बात बन गई कि तीनों बिंदु समरेख हैं। चलिए अब दूसरी स्थिति में देखें। ओ ए पी 90 अंश, ओ एक ए पी 90 अंश, एक ही बिंदु पर दो संलग्न कोण दोनों का योग 180 अंश बनता है। तो यदि ये 180 अंश बनता है तो ये क्या बन गया कोण? ये बन गए रेखीय युग्म। और रेखीय युग्म बनाने वाले कोण, उनके ये जो दोनों इनकी बाहर की किरणें होती हैं, ये दोनों किरणें एक ही रेखा में होती हैं। अर्थात क्योंकि ये कोण और ये कोण 180 है, तो इसलिए ओ एक ए ओ समरेख हो गए। तो दोनों ही स्थिति में हमने ये देखा कि जब भी दो वृत्त स्पर्श करें, चाहे वो आंतरिकतः या बाह्यतः स्पर्श करें, तो उनके केंद्र और स्पर्श बिंदु तीनों ही समरेख होते हैं।
अगले पाठ में हम इन्हीं प्रमेय पर आधारित कुछ समस्याएँ लेंगे और उनको हल करेंगे।